अगला Important Questions है हमारा कि यदि द्विघात समीकरण x square minus k x plus चार बराबर ज़ीरो ज़ीरो है, ठीक है, के मूल समान हो। अब ये द्विघात समीकरण दे रखी है ना अपनों को ये वाली, इसके मूल क्या है, समान हो, तो k का मान ज्ञात करना है, ठीक है। अब देखो ध्यान से देखना, तीन कंडीशन होती है द्विघात समीकरण में, तीन कंडीशन होती है। देखो b square minus four A C, यदि इसका मान, इसका मान पूरे का मान जीरो से बड़ा आता है, जीरो से बड़ा आता है, तो इस कंडीशन में मूल जो होते हैं ना, वो मूल कैसे होते हैं, वास्तविक होते हैं। कैसे होते हैं, वास्तविक। तो b square minus four A C का मान यदि जीरो से बड़ा आता है तो मूल कैसे होंगे, वास्तविक होंगे। अब देखो b square minus four A C का मान यदि जीरो से छोटा आता है, जीरो से छोटा आता है तो मूल होंगे काल्पनिक। तो मूल कैसे होंगे, काल्पनिक। मूल होते हैं अपने काल्पनिक। तो देखो वापस रिपीट कर रहा हूँ, b square minus four A C का मान यदि जीरो से बड़ा आता है तो मूल वास्तविक होंगे, और b square minus four A C का मान यदि जीरो से छोटा आता है तो मूल कैसे होंगे, काल्पनिक होंगे। तीसरी कंडीशन, तीसरी कंडीशन है कि b square minus four A C का मान यदि जीरो के बराबर आ जाता है, यदि b square minus four A C का मान जीरो के बराबर आ जाता है तो मूल कैसे होंगे, मूल होते हैं बराबर। इस कंडीशन में मूल क्या होते हैं, बराबर। तो b square minus four A C का मान यदि जीरो आ जाता है तो मूल कैसे होंगे, बराबर। अब देखो इस, इस क्वेश्चन को आगे सोल्व करते हैं। तो देखो अपनी द्विघात समीकरण है हमारी x square minus k x plus चार बराबर जीरो। अब देखो ये x है अपना, तो एक्स स्क्वायर के जो सामने की जो वैल्यू होती है ना वो a का मान होती है। तो यहाँ पे a बराबर दे रखा है अपने को वन, कुछ नहीं है तो क्या है वन। अब देखो b क्या होती है, b होता है जो x के सामने वाला मान। अब देखो x के सामने क्या है, के बी है और माइनस है, तो माइनस के, तो b का मान कितना आ गया अपना, माइनस के। अब c जो होता है अचर पद होता है, तो c बराबर चार। अब उस कुछ भी नहीं करना, इस समीकरण में रखना है, इसको इस जगह रखना है, क्योंकि मूल बराबर दे रखे तो ये कंडीशन लगी। तो देखो आगे सोल्व करते हैं इसको।
तो देखना, तो सोल्व कर रहा हूँ मैं इसको। देखो इसमें रखूँगा b square minus four a c बराबर जीरो। तो देखो बी का मान कितना है अपना, माइनस के, तो माइनस के का whole square minus four a का मान कितना है, एक है, और सी का मान कितना है, चार है, तो ये चार बराबर ज़ीरो। अब देखो यहाँ से आगे इधर कर रहा हूँ, तो देखो माइनस की संख्या का स्क्वायर करेंगे तो वो क्या आ जाता है, प्लस। देखो यहाँ पे देखना माइनस के स्क्वायर है, इसका मतलब होता है कि माइनस के को कितनी बार गुणा करना है, दो बार। तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और के को कैसे करेंगे तो के स्क्वायर, ठीक है। तो ये माइनस के स्क्वायर की जगह क्या लिखूंगा मैं, के स्क्वायर, ठीक है। अब देखो चार एकम चार, चार को एक से गुणा किया तो चार, और फिर चार को चार से किया तो सोलह, तो माइनस सोलह बराबर जीरो, ठीक है। अब आगे देखना, हम्म, अब देखो ये माइनस के सोलह बराबर के इधर लाऊंगा तो किसके हो जाएंगे, प्लस के, तो के बराबर के स्क्वायर बराबर सोलह। अब अपने को तो स्क्वायर का मान तो करना ही नहीं, अपने को तो किसका, के का मान चाहिए, स्क्वायर का थोड़ी चाहिए। तो के बराबर आ जाएगा अंडर रूट सोलह, और अंडर रूट सोलह का मान कितना होता है, के बराबर प्लस माइनस चार, ठीक है। यदि अंडर रूट सोलह का मान याद करना नहीं आता है, देख लीजिए यहाँ पे कैसे सोल्व करते हैं, इधर बता रहा हूँ, यहाँ पे देखना। देखो अंडर रूट सोलह है ना, तो कुछ नहीं करते हैं, सोलह के अभाज्य गुणनखंड कर देते हैं। जो अंडर रूट में होता है ना, उस संख्या के अभाज्य गुणनखंड करते हैं। तो देखो दो आठ सोलह, फिर दो चौका आठ, फिर दो दूना चार, और फिर दो एकम दो। अब देखो कुछ नहीं करते, अभाज्य गुणनखंड करने के बाद दो दो के जोड़े बना लो। तो यहाँ से मैंने दो ले लिया और यहाँ से भी क्या ले लिया, दो। तो दो को दो से गुणा किया तो कितने हो गए, चार। तो इसका मान कितना हो गया, अंडर रूट सोलह का मान कितना आ गया अपना, चार प्लस माइनस चार। क्योंकि यहाँ पे घात दो है तो इसके दो मान आएंगे, एक तो प्लस का मान आएगा और एक माइनस का मान, ठीक है। तो इसका आंसर हो गया अपना ऑप्शन नंबर, ठीक है ना। तो इसका आंसर क्या हो गया, option number D. I hope आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा ये सवाल पूरा, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर डी।